हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल exam cracker में। आज हम सीखेंगे इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करना, जहां पर रूट के अंदर कुछ नंबर होंगे और फिर रूट के अंदर नंबर होंगे, इसी तरह से इनफाइनाइट टर्म तक। तो ये प्रॉब्लम दो टाइप्स की होती है। एक में यहाँ पर जो नंबर होता है उसके हम फैक्टर बनाएं तो उन फैक्टर में एक का डिफरेंस हो तो हम उनको आसानी से कर सकते हैं। अगर उनके फैक्टर में एक का डिफरेंस ना हो तो हम और तरीका यूज करेंगे। जैसे यहाँ पर ट्वेंटी के फैक्टर बन सकते हैं फोर फाइव, तो ये एक का डिफरेंस है। और यहाँ पर जब बीच में प्लस का साइन होता है और ये इन्फिनिटी तक टर्म चलती है तो हमारा आंसर होता है जो मैक्सिमम, जो बड़ी वैल्यू है, जो फैक्टर यहाँ पर बड़ा बना है। जैसे यहाँ पर आंसर आएगा फाइव। अगर यहाँ पर प्लस के बजाय माइनस हो तो हमारा आंसर आएगा छोटी टर्म। जैसे हमारी सीरीज ये है twenty minus root twenty minus root twenty, इसी तरह से, तो इसके फैक्टर हम बनाएंगे तो फाइव इंटू फोर, जिसमें एक का डिफरेंस हो और बीच में अगर माइनस हो तो जो छोटा नंबर होता है वही हमारा आंसर होता है। तो इसका वैल्यू हमारे पास आएगी फोर। कुछ एग्जाम्पल्स और हैं हमारे पास। जैसे यहाँ पर हमने कहा है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व के फैक्टर बनेंगे फोर इंटू थ्री और डिफरेंस है उनमें एक का। तो आंसर निकालने के लिए हम जल्दी से जो बड़ा फैक्टर बना है वो लिख लेंगे, अगर बीच में प्लस होता है तो इसका आंसर आ जाएगा फोर। लेकिन अगर ये माइनस हो और अगर बीच में माइनस हो तो इसके जो दो फैक्टर बनेंगे थ्री और फोर, जो छोटा फैक्टर बनेगा वही इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर थ्री। हम कुछ और एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पर सिक्स के फैक्टर प्लस है तो टू और थ्री बनेंगे और आंसर आ जाएगा हमारा बड़ी टर्म थ्री। लेकिन अगर माइनस हो तो छोटा, माइनस के केस में छोटा फैक्टर, ये आंसर आता है। एक और क्वेश्चन हमारे पास फोर्टी टू का, उसके फैक्टर भी सेवन एंड सिक्स बनेंगे, तो प्लस के केस में आंसर आ जाएगा सेवन और माइनस होता है अगर यहां पर माइनस तो आंसर आएगा हमारा सिक्स। लेकिन जब हमारे पास अगर फैक्टर ऐसे बने कि जिसमें एक का डिफरेंस ना हो, जैसे यहां पर टू इंटू फाइव बनेंगे या वन इंटू टेन बनेंगे, तो उस केस में हम ये वाला फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते हैं। उस केस में हम एक और फॉर्मूला यूज करेंगे। यहां पर लिखेंगे सबसे पहले अंडर रूट, फिर फोर इंटू ये जो नंबर है टेन प्लस वन, over two, और साथ में यहां पर अगर यहां प्लस है तो प्लस लिखेंगे, अगर यहां माइनस है तो माइनस लिखेंगे और बाद में लिखेंगे वन। इसको सोल्व करके हमारे पास जो आंसर आएगा वही इसका सम होगा। तो ये आएगा four into ten forty plus one, forty one under root plus one over two. ध्यान रखना है ये अंडर रूट सिर्फ इस टर्म के लिए ही है। इसी तरह से इस फॉर्मूले से हम ये क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले अंडर रूट के अंदर लिखेंगे फोर इंटू जो ये नंबर दिया है फिफ्टीन और प्लस वन भी हर बार होगा यहां तक, और साथ में ये साइन प्लस वन और नीचे टू, ये सिर्फ अंडर रूट यहां तक चलेगा और इसको जब सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा फिफ्टीन फोर जार sixty plus one, under root का sixty one plus one over two. लेकिन यहां पर अगर माइनस होता है तो यहां पर भी माइनस होगा। अगर यहां पर माइनस है तो ये four into fifteen plus one तो इस बार भी आएगा, लेकिन यहां पर अब माइनस हो जाएगा और ये यहां से माइनस वन, और यही इसका आंसर होगा। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहां पर भी हम अंडर रूट लिखेंगे सबसे पहले four into thirteen plus one और यहां पर माइनस है तो माइनस ओवर टू, और जब इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा थर्टीन फोर jar fifty two plus one fifty three under root minus one over two, और यही इसका आंसर होगा। इसी तरह से अगर यहां पर हमारे पास माइनस है तो हम क्या करेंगे, फोर इंटू ट्वेंटी रूट के अंदर और बीच में प्लस और माइनस है तो माइनस वन ओवर टू। जब इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा eighty one means nine minus one over two और ये आ जाएगा फोर। इस क्वेश्चन को हम दूसरे फॉर्मूले से भी यूज कर सकते थे और यहां से भी कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को भी हम फॉर्मूले से डायरेक्ट कर सकते हैं। Four into six under root plus one minus है तो माइनस ओवर टू, तो ये बनेगा सिक्स फोर jar twenty four plus one twenty five root minus one over two, फिर ट्वेंटी फाइव का root five minus one over two four over two, तो ये बनेगा टू। इसी तरह से हमने पहले कहा था कि इसके फैक्टर टू इंटू थ्री बनेंगे और जो छोटा फैक्टर होगा वो आंसर आएगा। यहाँ पर भी यही है। तो ये फॉर्मूला हम जब मर्जी यूज करना चाहें तब कर सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चन में, चाहे उसके फैक्टर एक के डिफरेंस में बने या ना बने। तो ये था आज का वीडियो। इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।